तो इस वीडियो में जो हम हीरो आईएसएल का मैच कवर करने वाले हैं वो रहेगा North East United FC versus Chennaiyin FC के बीच। मैच का वेन्यू होगा न्यूट्रल गोवा। शाम को 7:30 पीएम पे मैच स्टार्ट होने वाला है। अब दोस्तों बात करें नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड और चेन्नईयन एफसी की, अगर मैं आपको इनकी लास्ट सीजन की फिनिश दिखाऊं तो नॉर्थ ईस्ट ने बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया था लास्ट सीजन अंदर खालिद जमील नंबर थर्ड इन्होंने फिनिश किया था, प्लेऑफ तक पहुंचे थे। बट चेन्नईयन का लास्ट सीजन बिल्कुल अच्छा नहीं किया था, इन्होंने फिनिश किया था नंबर एट्थ। अब इस सीजन दोनों ही की टीम्स की स्क्वाड में कुछ बदलाव हुए हैं, खासतौर पे चेन्नईयन का आप देखेंगे मोस्टली उनके फॉरेन प्लेयर चेंज हो गए हैं और इस सीजन दोनों ही क्लब से अच्छी खासी एक्सपेक्टेशन है। फिलहाल नॉर्थ ईस्ट ने अपने दो मैचेस खेले हैं और चेन्नई ने अभी तक एक ही मैच खेला है। तो जो नॉर्थ ईस्ट ने अपने दो मैचेस खेले हैं, पहला वो फोर टू से बेंगलुरु एफसी से हारे, दूसरा मैच उन्होंने गोललेस ड्रॉ खेला केरला ब्लास्टर से। बट दोस्तों मैंने दूसरा मैच देखा ना, इसमें केरला ब्लास्टर्स को आप अनलकी कहेंगे, उन्होंने बहुत ज़्यादा चांसेस क्रिएट किए बट उनके जो अटैकर्स हैं उन्होंने कुछ कुछ टैपिंस तक फिनिश नहीं कर पाए, जिस वजह से यहाँ पे नॉर्थ ईस्ट एक ड्रॉ खेल गई। ऑल्दो इतना सेटिस्फाइंग परफॉर्मेंस नॉर्थ ईस्ट के डिफेंस ने इस मैच में भी नहीं किया था। आपको जीरो जीरो देख के लग रहा होगा कि बहुत अच्छा डिफेंसिव परफॉर्मेंस किया था, बट ऐसा नहीं था, ये इजीली टू नील से मैच हार सकते थे। बात करें चेन्नई एफसी की, इन्होंने अपना पहला मैच वन नील हैदराबाद से जीता और इस मैच में भी वही हुआ जो इस मैच में हुआ था। हैदराबाद ने बहुत ज़्यादा डोमिनेट किया था बट चेन्नई को एक पेनल्टी मिली, कोमैन ने स्कोर कर दिया और चेन्नई ने अच्छी डिफेंडिंग करी और ये मैच जीत गए। देखा जाए दोनों ही टीम्स ने अपने स्टार्टिंग मैचेस में अभी तक ज़्यादा सेटिस्फाई नहीं किया है हमें। स्टिल इस मैच में किसी एक टीम को यहाँ पे बैक करना होगा। मैं स्लाइटली चेन्नई एफसी को करूंगा, ऑल्दो यहाँ पे कोई क्लियर कट फेवरेट नहीं है। मैं फिर से कह रहा हूँ, नॉर्थ ईस्ट चेन्नई को हरा सकती है, चेन्नई नॉर्थ ईस्ट को हरा सकती है और मुझे एक वन वन टू टू या गोल्डन ड्रॉ टाइप के चांसेस इस मैच में लग रहे हैं। तो फेवरेट्स कोई भी नहीं है, बट मैं स्लाइटली बैक करूंगा चेन्नई एफसी को, बिकॉज मुझे उनके डिफेंस और अटैक में as compare to North East ज़्यादा क्वालिटी लग रही है। मेरा पर्सनल पॉइंट ऑफ व्यू है। अब ये नहीं है कि नॉर्थ ईस्ट का अटैक पूरा खराब है, उनके पास भी अच्छे अच्छे अटैकर्स हैं, वो भी हरा सकते हैं, बट मैं स्लाइटली चेन्नई को बैक इस मैच में करने वाला हूँ। तो फिलहाल हम आते हैं प्रोबेबल लाइनअप पे। तो प्रोबेबल लाइनअप देखने से पहले एक चीज़ कहना चाहूँगा, इस मैच की फाइनल स्मॉल लीग टीम और सभी फुटबॉल मैचेस हम Telegram Channel में कवर करते हैं। उसका लिंक या तो आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या आपको मिलेगा टॉप पिन comment में, वहां से जुड़ के आप मेरे Telegram Channel से ज्वाइन कर सकते हैं। फोर्टी टू हंड्रेड के आसपास सब्सक्राइबर वाला चैनल आपको मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स या टॉप पिन comment में जाके Telegram Channel से जरूर से जरूर ज्वाइन हो जाइए। इस मैच की फाइनल स्मॉल लीग टीम मैं इसी Telegram Channel में पोस्ट करने वाला हूँ। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स या टेली जो टॉप पिन comment है वहाँ से जुड़ के आप Telegram Channel से जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिए। अब हम आते हैं प्रोबेबल लाइनअप पे। पहले हम बात करेंगे चेन्नई एफसी, जो मेरा पर्सनल पॉइंट ऑफ व्यू से स्लाइट फेवरेट है, हैवी फेवरेट नहीं है, स्लाइट हल्की सी फेवरेट्स है। तो इनके मैं थोड़े ज़्यादा प्लेयर पिक करूंगा। आई थिंक मैं सिक्स प्लेयर चेन्नई के पिक करूंगा, तो पांच प्लेयर मैं नॉर्थ ईस्ट के पिक करूंगा। आप इसका वाइस वर्सा कर सकते हैं। तो चेन्नई के लिए जो लास्ट दो तीन सीजन से इस टीम के टेलिस्मैन है क्रिवेलारो, ये इस मैच में बाहर है। ऑल्दो इनकी कमी पिछले मैच में कोमल ने कोमैन ने खलनी नहीं दी थी। अब देखते हैं इस मैच में कैसा होता है। तो इनकी इलेवन देखते हैं।
विशाल कैथ इनके गोलकीपर होने वाले हैं, पिछले मैच में बहुत इन्होंने सेव्स किए, अच्छे गोलकीपर है। चार इनके डिफेंडर होंगे रीगन सिंह, सलाम रंजन सिंह, डेमजेनोविच और दास। अभी के लिए किसी एक टीम को स्लाइटली क्लीन शीट के लिए बैक करना होगा ना, मैं यहाँ पे नॉर्थ सॉरी चेन्नई एफसी को ही करने वाला हूँ, तो मैं इनके थोड़े हैवी डिफेंडर्स पिक करूंगा बिकॉज नॉर्थ ईस्ट के आप डिफेंस में देखेंगे ना, हरनाम संटाना है, टॉप क्वालिटी डिफेंडर है, बट वो Dream11 में मिडफील्ड सेक्शन में लिस्टेड है, तो कोई एक ऐसा बहुत top quality defender north east के डिफेंस में नहीं है। तो फिलहाल यहाँ पे चेन्नई के डिफेंस में फैंटेसी पॉइंट ऑफ व्यू से अच्छे अच्छे डिफेंडर्स हैं, तो मैं अभी के लिए मैक्सिमम जो डिफेंडर है वो चेन्नई एफसी के लिए पिक करने वाला हूँ। तो फिलहाल मिनिमम दो तो मैं इन चारों में श्योरली पिक करूंगा, ज़्यादा से ज़्यादा मैं तीन पिक करूंगा, चारों तो मैं ऑब्वियस सी बात है नहीं पिक करूंगा बिकॉज यहाँ पे क्लीन शीट किसी भी क्लब के आ सकती है, कोई श्योरिटी नहीं है। तो फिलहाल इनके डिफेंस में मेरी टॉप टू चॉइस रहेंगे रीगन सिंह और नारायण दास। दोनों ने अच्छे पहले मैच में अच्छा किया था डिफेंसिव वाइज भी और सिलेक्शन भी आई है, ऑफेंसिवली भी दोनों असिस्ट वगैरह करने में केपेबल है। तो अभी के लिए ये दोनों मेरी टॉप टू चॉइस रहेंगे। थर्ड चॉइस मेरी रहेंगे इनके फॉरन सेंटर बैक डेमजोनोविक, हेडर्स में अच्छे हैं, ऑल्दो इतने डिफेंसिव पॉइंट नहीं दिए, स्टिल इनके पास क्वालिटी दिखी थी और पहले मैच में इन्होंने अच्छी डिफेंडिंग की थी। किसी एक को ड्रॉप करना है आप सलाम रंजन सिंह को ड्रॉप कर सकते हैं। बोर्सियुक ये आपको डिफेंसिव पॉइंट दे सकते हैं, बट अभी के लिए क्या है ना, मिडफील्ड में मेरे पास बहुत सारे ऑप्शन है, तो मैं अभी के लिए बोर्सियुक को अपनी टीम में एडजस्ट नहीं कर पाया हूँ। बट अगर आप किसी प्लेयर से सेफ बीस पच्चीस पॉइंट एक्सपेक्ट कर रहे हो, बोर्सियुक हो सकते हैं, पासिंग टैकलिंग इंटरसेप्शन कर सकते हैं, ऑल्दो इतना गोल असिस्ट के लिए नहीं जाने जाते, डिफेंसिव मिडफील्डर है, तो एक ऑप्शन आपके लिए हो सकता है। आपको अगर लग रहा है छांगटे थापा जैसे प्लेयर फ्लॉप होंगे तो आप बोर्सियुक पे पॉइंट ले सकते हैं। अटैकिंग मिडफील्ड में कोमैन खेलेंगे जो इस टीम के इस सीजन टेलिसमैन होने वाले हैं। पिछले मैच में जो पेनल्टी हुई थी इन्होंने ही मारी थी और इन्होंने पिछले मैच में बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया था, चांस वगैरह क्रिएट कर रहे थे, ऑन टारगेट ले रहे थे, काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया था। तो कोमेन मैं हंड्रेड परसेंट पिक करूंगा। और इस मैच में अगर आप चेन्नई फेवर कर रहे हैं या वन वन टू टू टाइप की स्कूल लाइन में भी अच्छे कैप्टन वाइस कैप्टनसी ऑप्शन भी रहने वाले हैं। अनिरुद्ध थापा, इनको भी मैं श्योरली पिक करूंगा, इस क्लब के कैप्टन है। और आपको याद होगा लास्ट सीजन का जो पहला मैच था उसमें सेकंड या थर्ड मिनट में थापा ने स्कोर कर दिया था। बहुत क्वालिटी इंडियन प्लेयर है, डिफेंसिव वर्क भी करते हैं और ओपन प्ले से रैंडम गोल असिस्ट भी कर सकते हैं। और पिछले मैच में जो पेनल्टी हुई थी ना वो अनिरुद्ध थापा ने अर्न की थी, तो सिलेक्शन भी आई है। अभी के लिए कोमेन और थापा में श्योरली पिक करने वाला हूँ। किसी को लग रहा थापा फ्लॉप जाएंगे, आप देन बोर्सियुक के साथ जा सकते हैं। शांगटे को भी मैं पिक करूंगा, एक दो चांसेस मिले पिछले मैच में फिनिश नहीं कर पाए, बट बहुत क्वालिटी प्लेयर है ये भी। इस टीम के टू टॉप इंडियन प्लेयर्स में ये और थापा ही होंगे। बहुत पेस है, पेस से अपने किसी भी अपोनेंट को डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। काउंटर अटैक में पिछला सीजन भी बहुत अच्छा गया था, ऑल्दो कंसिस्टेंसी में कहीं ना कहीं लैक करते हैं, बट मैं यहाँ पे ट्रस्ट करने वाला हूँ शांगटे को, तो मैं इनको पिक करने वाला हूँ। मुरजाएब पिछले मैच में ये फॉरवर्ड सेक्शन में लिस्टेड है, एज अ लेफ्ट विंगर खेले थे, कहीं कहीं पे अच्छे दिख रहे थे, ऑल्दो उतना ज़्यादा अच्छा भी नहीं किया, बट इनको भी मैं यहाँ पे पिक करूंगा इस मैच में। आप क्या कर सकते हैं ना, मुरजाएब ड्रॉप कर सकते हैं और आप इनके प्लेस में बोरिसियुक पिक कर सकते हैं या आप एक एक्स्ट्रा डिफेंडर पिक कर सकते हैं। बट मैं एक बार और मौका दूंगा बिकॉज ये जहाँ पास में खेल गया है वहाँ इन्होंने बहुत गोल्स मारे हैं और इस सीजन वहाँ से अच्छी खासी रेपुटेशन लेके आए हैं और कुछ कुछ फ्री किक वगैरह भी यही ले रहे थे लास्ट मैच में। रहीम अली आप इग्नोर कर सकते हैं, सब प्लेयर हम पिक नहीं कर सकते, ऑल्दो पेस है इनके पास, क्वालिटी है, पोटेंशियल है, बट अभी के लिए सब प्लेयर पिक नहीं कर सकते तो इनको इग्नोर करते हैं। तो ये चेन्नई एफसी की प्रोबेबल इलेवन थी। लगभग सभी चीज़ें मैंने यहाँ पे आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। अब एक चीज़ और हो सकती है, अगर मुरजैब नहीं खेलते इनके प्लेस में गिगवीज नाम के एक स्ट्राइकर है वो खेल सकते हैं, तो मैं उन पर पंट लूंगा यहाँ पे इस मैच में। और अगर ये सिक्सटी सिक्सटी फाइव मिनट तक फ्लॉप होते हैं तो ये सब्सिट्यूट होकर इनके प्लेस में गिगवीज अंदर आ जाएंगे। बाकी अभी तक के इनके पहले मैच के स्टेट है जो कोमेन का एकमात्र गोल आया है। अपोनेंट की बात करने से पहले फिर से रिमाइंड दिलाना चाहूँगा, इस मैच की फाइनल स्मॉल लीग टीम और सभी फुटबॉल मैचेस हम Telegram Channel में कवर करते हैं। उसका लिंक या तो आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या आपको मिलेगा टॉप पिन comment में, वहां से जुड़ के आप मेरे Telegram Channel से ज्वाइन कर सकते हैं। 4200 या 4300 के आसपास सब्सक्राइबर वाले चैनल आपको मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स या टॉप पिन comment में जाइए, Telegram Channel से जरूर ज्वाइन हो जाइए। ऐसी ही ऑलमोस्ट सभी फुटबॉल मैचेस मैं इसी Telegram Channel में कवर करता हूँ। और जितने भी चैनल है फेक है, 4200 या 4300 के आसपास सब्सक्राइबर वाला चैनल है, वही मेरा मेन Telegram Channel है। अब हम बात करते हैं नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड की। तो इनके लिए सबसे बड़ी न्यूज़ क्या है ना, डेशॉन ब्राउन इस मैच में डाउटफुल है। अगर ब्राउन नहीं खेलते ना, अटैकिंग वाइज ये वीक हो जाएंगे। ऑल्दो इस मैच में गायो को वापसी कर रहे हैं, बट ब्राउन ब्राउन है तो इनके ना होने से वीक जरूर होने वाले हैं अटैकिंग वाइज। तो इनकी इलेवन देखते हैं। सुभाषीष राय इनके गोलकीपर होने वाले हैं, अच्छे सेव्स कर सकते हैं, कंसीडर आप कर सकते हैं। चार इनके डिफेंडर होंगे लाकरा, फ्लॉटमैन, हन्नान सेंटाना और गुरजिंदर कुमार। अभी के लिए ये तीन प्लेयर लाकरा हो गए, फ्लॉटमैन हो गए, गुरजिंदर हो गए, डिफेंस सेक्शन में लिस्टेड है। हरनाम सेंटाना मिडफील्ड सेक्शन में लिस्टेड है, जो इस क्लब के one of the best player है। Last season Mumbai city FC में खेलते थे। हरनाम सेंटाना मैं हंड्रेड परसेंट रिकमेंड करूंगा। इन्होंने दोनों मैच में ट्वेंटी फाइव प्लस पॉइंट दिए हैं फैंटेसी वाइज। ये टैकल्स कर रहे हैं, इंटरसेप्शन कर रहे हैं, और तो और आपने देखा होगा last season sorry last match में फ्री किक वगैरह भी यही ले रहे थे। तो सेंटाना मैं श्योरली पिक करूंगा। अगर ये डिफेंस सेक्शन में लिस्टेड होते हैं ना, एक्स्ट्रा क्लीन शीट के भी हमें पॉइंट देने का पोटेंशियल था इनके पास, बट अनफॉर्चुनेटली ये मिडफील्ड सेक्शन में लिस्टेड है। अब इन तीन में लाकरा हो गए, फ्लॉटमैन हो गए, गुरजिंदर हो गए, फैंटेसी वाइज उतनी ज़्यादा मुझे क्वालिटी नहीं लग रही है, बट स्टिल आपको किसी के साथ जाना है, लाकरा आपकी चॉइस हो सकता है, सिलेक्शन अच्छा है, ठीक ठाक कर सकते हैं, उतना ज़्यादा मैं इन पर ट्रस्ट भी नहीं करता। May be second choice Floatman हो सकता है। गुरजिंदर ने दोनों मैचेस में एक में माइनस में पॉइंट दिया है, एक में आई थिंक पाँच या छः पॉइंट दिया है और जल्दी सब्सिट्यूट भी हो गए थे लास्ट मैच में, तो इन पे तो वैसे ही ट्रस्ट नहीं है। बाकी अगर आपको इनके डिफेंसिव पिक करना है, लाकरा सेफ रहेंगे, देन मे बी आप फ्लॉटमैन को पिक कर सकते हैं जो रैंडम हेडेड गोल लगा सकते हैं। खासा का हमारा डिफेंसिव मिडफील्ड में खेलेंगे, प्लेयर के पास बहुत क्वालिटी है, टैकल्स इंटरसेप्शन करते हैं, पासेस करते हैं, उतने गोल असिस्ट के लिए नहीं जाने जाते, बट लॉन्ग रेंज कभी कभी सूट लेते हैं। लेकिन अभी के लिए क्या है ना, मिडफील्ड सेक्शन में मेरे पास बहुत सारे ऑप्शन थे, तो अनफॉर्चुनेटली मैंने इनको ड्रॉप करना पड़ा है और मैंने यहाँ पे पॉइंट लिया है शांगटे पे। आपको लग रहा है शांगटे या थापा में कोई फ्लॉप जाएगा, उनको हटा के आप खासा कमारा पिक कर सकते हैं। सहनाज सिंह को आप इग्नोर कर सकते हैं, इनसे अच्छे ऑप्शन सभी के लिए हैं, कुछ ज़्यादा खास नहीं किया। गायगो इस मैच में कमबैक करने वाले हैं, जो लास्ट एक दो सीजन से इस टीम के टेलिस्मैन थे, फाइनली इंजरी से कमबैक कर रहे हैं। और अगर ये आएंगे ना, corner kick, free kick, penalty सब गायगो ही लेंगे। इस टीम के एक तरीके से आप टेलिस्मैन के लीजिए यही है, तो श्योरली हंड्रेड परसेंट पिक करूंगा। और खासतौर पे ब्राउन की गैर मौजूदगी में गायगो बहुत इंपॉर्टेंट रोल निभाएंगे। तो अगर आप नॉर्थ ईस्ट फेवर कर रहे हैं, वन वन टू टू एक्सपेक्ट कर रहे हैं, तो आप इनको श्योरली कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई कर सकते हैं। तो गायगो बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर होंगे।
अब यहाँ पे क्या होगा ना, चार ही फॉरनर अलाउड है। अब एक चीज़ या तो हो सकती है या फ्लॉटमैन को ड्रॉप करके या खासा कमारा को ड्रॉप करके कुरियर नाम के फॉरेन अटैकर है उनको लिए खिलाया जा सकता है। उस केस में क्या होना, इनका डिफेंस हो सकता है वीक, क्योंकि इंडियन डिफेंडर्स इनके उसमें इतने ज़्यादा क्वालिटी नहीं है। आपने देखा पहले मैच में क्या एरर किया था मशहूर शरीफ ने। तो फिलहाल के लिए आई थिंक यहाँ पे कुरियर को शायद मौका ना मिले, सुहेर को एक फॉल्स नाइन या एक तरीके से नंबर नाइन खिलाया जाए और उनके साथ विंग्स में राल्टे या रोशर को खिलाया जा सकता है। इन तीनों में रोशर में इग्नोर करूंगा, कुछ भी नहीं किया, और राल्टे ने भी अभी तक दोनों मैचेस में कुछ नहीं किया, ऑल्दो दोनों के पास पोटेंशियल है, बट अभी के लिए अगर ये मान लीजिए एक और बार फ्लॉप होते हैं जल्दी सब्सिट्यूट हो जाते हैं और उतने फैंटेसी पॉइंट भी नहीं देते, लेकिन सोहेर एक ऑप्शन आपके लिए हो सकते हैं, बट सोहेर भी मिडफील्ड सेक्शन में डाल दिया Dream11 ने, तो मे बी मैं अभी के लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर कह रहा हूँ बिकॉज इस टीम का one of the best Indian player यही है, क्वालिटी है, क्रॉसेस अच्छे देते हैं, पेस है, तो बट मैं इनको अभी पिक नहीं कर पाया बिकॉज मैं स्लाइट फेवरेट चेन्नई इनको कर रहा हूँ। हाँ, फिर वही वाली बात है कि अगर मैं थापा या सांगटे ड्रॉप करता हूँ देन मैं सोहेर को पिक कर सकता हूँ। तो ये नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड की प्रोबेबल इलेवन थी, लगभग सभी चीज़ें यहाँ से भी एक्सप्लेन कर दी। मस्ट पिक प्लेयर मेरे अकॉर्डिंग हन्नान सेंटाना और गायगो तो मस्ट पिक रहेंगे। इन दोनों में लाकरा फ्लॉटमैन में आप किसी एक को या गोलकीपर को पिक कर सकते हैं, खासा कमारा सोहेर में किसी एक या दोनों को पिक कर सकते हैं अगर आपके पास स्पॉट बचता है मिडफील्ड सेक्शन में। फिलहाल ये अभी तक के इनके पहले मैचेस के स्टेट है। अभी जो मेरी प्रिडिक्शन है, मैं एक वन वन ड्रॉ या एक slightly one nil narrow Chennaiyin victory के साथ जा रहा हूँ। Although one nil North East भी हो सकता है, किसी भी साइड ये मैच जा सकता है, बट मैं पर्सनली स्लाइटली बैक कर रहा हूँ चेन्नईयन एफसी को। फिलहाल ये मेरी डेमो रफ टीम है। गोलकीपर मैंने सुभाषिश राय चौधरी लिए हैं जो उनके गोलकीपर है नॉर्थ ईस्ट के, और लाकरा मैंने पिक किए। यहाँ मैंने रीगन सिंह, नारायण दास और डेमजेनोविक पिक किए हैं। थापा लिए मैंने, शांगटे लिए और कोमेन लिए और हन्नान सेंटाना और गायको लिए। अब आपको इन दोनों में कोई लग रहा फ्लॉप जाएगा, उसको हटा के आप बोरसियुक या सुहेर या खासा कमारा इन तीन में किसी एक को अपने अकॉर्डिंग पिक कर सकते हैं। और यहीं पे इस मैच का रिस्क फैक्टर आएगा। फॉरवर्ड में मेरे पास मुरजाएव अच्छे ऑप्शन है, इनको मैंने पिक किया है। अगर आप वन वन एक्सपेक्ट कर रहे हैं, कोमेन गायगो का कॉम्बिनेशन अच्छा हो सकता है कैप्टन वाइस कैप्टनसी के, अगर ब्राउन स्टार्ट नहीं करते। अगर आपको चेन्नई विक्ट्री लग रही है तो मे बी इन तीन में या मे बी थाका थापा को भी इंक्लूड करके इन चार में किसी को कर सकते हैं। अगर आपको लग रहा है ना अपोनेंट मारेगा, मतलब नॉर्थ ईस्ट जीतेगी, तो आप श्योरली शांगटे या थापा में किसी एक को ड्रॉप करके सुहेर पिक करेंगे, तो आप गलेगो सुहेर या गलेगो संटाना ऐसे कॉम्बिनेशन कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हैं, कुरियर खेलते हैं उनको इंक्लूड कर सकते हैं। तो ये डेमो ड्राफ्ट टीम थी, सभी चीज़ें मैंने एक्सप्लेन कर दी है। बाकी जो मेरी टीम होगी कॉपी करने की जरूरत नहीं है, पूरा प्रीव्यू सही से देखना, अपने अकॉर्डिंग टीम बनाना, बिकॉज मिडफील्ड में बहुत सारे ऑप्शन है। स्टिल इस मैच की फाइनल स्मॉल लीग टीम मैं Telegram Channel में लाइनअप आने के बाद पोस्ट करूँगा, उसका लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिए।